नमस्कार, welcome you all once again. आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से। जैसा कि आप सभी को पता है, B.Sc पार्ट थर्ड के लिए हमने यूनिट ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर यूनिट फाइव शुरू की हुई है, जिसका नाम है amino acid, peptides, protiens and nucleic acids, जिसमें हमने इसका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है जो कि है अमीनो एसिड, वो शुरू किया हुआ है सबसे पहले। तो हमने अमीनो एसिड्स के इंट्रोडक्शन देख चुके हैं, अमीनो एसिड्स क्या होते हैं, उनका क्लासिफिकेशन क्या होता है। हमने शुरू किए थे उनके, हम स्टीरियो केमिस्ट्री भी देख चुके हैं कि अमीनो एसिड्स कैसे पाए जाते हैं, ठीक है। हमने उनके मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन शुरू किए थे, यानी अमीनो एसिड्स के बनाने की विधियाँ शुरू की थी। उसमें से कुछ विधि हम लोगों ने पढ़ ली थी, एक या दो विधि हम लोगों ने पढ़ ली थी, ठीक है। आज हम कुछ और विधियाँ देखने वाले हैं, क्योंकि अमीनो एसिड्स को बनाने की ढेर सारी विधियाँ हैं, कम से कम आठ नौ विधियाँ हैं, ठीक है। उन सबको पढ़ना है, तो एक लेक्चर में कंप्लीट हो जाए सारी विधियाँ ऐसा तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि विद मैकेनिज्म कराने में बहुत टाइम लग जाता है। तो ठीक है, तो हो सकता है इस, इसमें ना हो पाएंगी, ना आने वाले नेक्स्ट लेक्चर में इसकी बनाने की विधियाँ पूरी हो जाएं, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में तुमसे पूछेगा अमीनो एसिड। इस चैप्टर में अगर कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो वो है अमीनो एसिड्स, और जो भी क्वेश्चंस आएंगे वो आप पुटअप होंगे, वो आपको अमीनो एसिड से ही पुटअप होंगे, ठीक है। ज़्यादातर मैक्सिमम अमीनो एसिड से पुटअप होने की क्या कहते हैं प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। तो देखते हैं मेथड्स ऑफ फॉर्मेशन, ठीक है। क्या चल रहे थे अमीनो अम्लों की बनाने की विधियाँ चल रही थी। अमीनो अम्लों को बनाने की विधियाँ पढ़ रहे थे हम, ठीक है। Methods of formation of amino acid, वो भी कौन से, अल्फा अमीनो अम्ल। कैसे अमीनो अम्ल? अल्फा अमीनो अम्लों को बनाने की विधियाँ पढ़ रहे हैं हम, ठीक है। तो आज जो हम विधि पढ़ने वाले हैं, जो भी नंबर होगा, दूसरी या तीसरी जो भी है, वो है मेलोनिक एस्टर से। मेलोनिक एस्टर से अमीनो अम्ल हम कैसे बनाएंगे, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, काफ़ी पूछी जाती है मेलोनिक एस्टर से अमीनो एसिड्स बनाने की प्रिपरेशन। देखते हैं यहाँ क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ हम रिएक्शन किसकी कराएंगे, मेलोनिक एस्टर की कराएंगे। तो हम यहाँ लिख सकते हैं इसमें कि मेलोनिक एस्टर से, मेलोनिक एस्टर से क्या प्राप्त होते हैं, अल्फा हेलो, क्या प्राप्त होंगे हमको यहाँ पर, अल्फा हेलो एसिटिक अम्ल प्राप्त होते हैं। याद होगा अगर आपने पढ़ा हो कभी, अगर आपने ट्वेल्थ ट्वेल्थ में कभी पढ़ी हुई ये विधि, तो देखा होगा कि हम कार्बोक्सिलिक अम्ल से भी अल्फा अमीनो, अमीनो एसिड्स का निर्माण करते हैं, उसमें भी सेम स्टेप फॉलो होते हैं। ये वाला स्टेप आता है, वहाँ पर भी अल्फा हेलो क्या बनते हैं, अम्ल बनते हैं। तो हम यहाँ लिख सकते हैं मेलोनिक एस्टर से अल्फा हेलो अम्ल प्राप्त होता है।
जो एमिनीकरण द्वारा एमिनीकरण द्वारा अल्फा अल्फा अमीनो अम्ल का निर्माण करता है, निर्माण करता है। ठीक है, ये मैथ ये मेथड है। ठीक है, अब हम देखेंगे क्या रिएक्शन है और उसका फिर देखेंगे हम क्या, इसका देखेंगे हम मैकेनिज्म। तो क्या होता है मेलोनिक एसिड, ये होता है भाई मेलोनिक एसिड, तो आप जानते ही होंगे, पढ़ाई होगा आप लोगों ने कार्बोक्सिलिक अम्लों में सेकेंड ईयर में मेलोनिक एसिड, उसी का ये डेरिवेटिव है मेलोनिक एस्टर। क्या है ये? मेलोनिक एस्टर है। ठीक है, जब हम इसकी रिएक्शन, सबसे पहले हम क्या करते हैं इसका, ये रिएक्शन कई स्टेप्स में होती है, या फिर पहले रिएक्शन ना लेके हम डायरेक्ट मैकेनिज्म के साथ लेकर चलते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमको रिएजेंट्स का सेट्स यूज़ करना पड़ेगा, यानी कि कई सारे स्टेप में होगी ये रिएक्शन, कई सारे तरह तरह के रिएजेंट्स यूज़ करने पड़ेंगे, तो हम एक लाइन में हम सारे रिएजेंट्स को लिख नहीं सकते। या फिर अगर आप समझ सकते हो तो समझ लीजिए। सबसे पहले हम क्या यूज़ करेंगे, सबसे पहले हम C two H five C O O N A का यूज़ करेंगे। किसका यूज़ करेंगे? C sorry C two H five O N A, sodium ethoxide का यूज़ करेंगे। ठीक है, सोडियम इथॉक्साइड का यूज़ करेंगे, फिर इसकी रिएक्शन किससे कराएंगे, फिर नेक्स्ट रिएक्शन में इसकी रिएक्शन कराएंगे आर एक्स से, फिर इसकी रिएक्शन किससे कराएंगे, फिर इसकी रिएक्शन कराएंगे N A O H H two O से। ठीक है, तीसरे स्टेप में ये होगा N A O H H two O के साथ, या N A O H K O H कुछ भी ले सकते हैं। ठीक है, उसके अलावा यहाँ पर या फिर ऐसे ले लें कि जो अगला स्टेप होगा उसमें क्या होगा, एक बार एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन होगी, ठीक है, और उसके बाद अगले स्टेप में फोर्थ स्टेप में किसके साथ रिएक्शन होगी, अम्ल के साथ रिएक्शन होगी। ठीक है, उसके बाद जो अगला स्टेप आएगा वहाँ हमको क्या करना पड़ेगा, हीट करना पड़ेगा। इसको क्या करना पड़ेगा, पांचवें स्टेप में क्या करना पड़ेगा, हीट, और छठवें स्टेप में इसकी रिएक्शन करानी पड़ेगी एन एच थ्री से। तो इतने सारे स्टेप्स कराने पड़ेंगे हमको, तब जाकर हमको इससे क्या प्राप्त होगा, तब जाकर हमको इससे प्राप्त होगा अल्फा अमीनो अम्ल, यानी कि ये प्राप्त होगा सी ओ ओ एच यहाँ पर रहेगा एन एच टू, और यहाँ पर एक तो एच रहेगा और यहाँ पर आ जाएगा सी एच थ्री। क्या बनेगा ये भाई, ये है एलानीन। क्या प्राप्त होगा हमको, एलानीन प्राप्त होगा। ठीक है, अब ये एलानीन कैसे प्राप्त होगा, ये सीरीज ऑफ रिएक्शन कैसे पूरी होगी, इतने सारे रिएजेंट्स कैसे रिएक्ट करेंगे, वो हमको पता चलेगा इसके मैकेनिज्म से। ठीक है, तो अब देखते हैं इसका मैकेनिज्म।
अब इसके मैकेनिज्म पर चलते हैं, कैसे होता है, तो इसको लिख लेते हैं हम। रिएक्शन तो यहीं से शुरू होगा भाई, इसको ऐसे लिखती हूँ, O E T C double bond O O E T. क्या है ये भाई? एस्टर है, ठीक है। और हमने क्या लिया हुआ है, सबसे पहले हम क्या लेंगे, sodium ethoxide C two H five O N A. और सोडियम इथॉक्साइड क्या होता है, एक बेस होता है, एक क्षार होता है, यहाँ पर एन ए पॉजिटिव और ओ क्या होता है, माइनस होता है, है ना। तो ये क्षार की तरह अभिक्रिया करता है और क्षार का काम क्या है, प्रोटॉन ग्रहण करना, अम्लीय प्रोटॉन को ग्रहण करना। तो अब देखो यहाँ पर दो दो प्रोटॉन है और कैसे अम्लीय है, क्यों है अम्लीय, क्योंकि यहाँ पर भी सी कार्बोनिल ग्रुप है, यहाँ पर भी कार्बोनिल ग्रुप है। ये क्या लगाते हैं, माइनस आई प्रभाव लगाते हैं, यानी कि इस कार्बन से इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ खींचते हैं। और ये कार्बन किससे खींचता है, प्रोटॉन से। इसका मतलब इस इस कार्बन से जुड़ा हुआ ये जो प्रोटॉन है ये कैसा होता है, अम्लीय होता है। और इसी अम्लीय प्रोटॉन को कौन ले लेता है, सोडियम इथॉक्साइड ले लेता है। और क्या बना लेता है, यहाँ पर बाहर निकल जाता है C two H five O H के रूप में। क्या बना लेता है यहाँ से, C two H five O H. और यहाँ पर क्या प्राप्त होगा हमको, सी एच, और कार्बन पर जैसे ही ये प्रोटॉन ले लेगा तो ये बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, कार्बन पर शिफ्ट हो जाएगा। और कार्बन पर शिफ्ट होगा तो कैसा चार्ज आएगा, कार्बन पर शिफ्ट होगा तो नेगेटिव चार्ज आएगा कार्बन पर। लगा दिया भाई नेगेटिव चार्ज, लगा दिया हमने नेगेटिव चार्ज कार्बन पर। अब क्या करेंगे, इस नेगेटिव चार्ज को कौन स्टेबलाइज करेगा, इस नेगेटिव चार्ज को यहाँ पर एन ए प्लस भी तो था, तो एन ए प्लस क्या करेगा, इस नेगेटिव चार्ज को स्टेबलाइज करेगा, ठीक है भाई। फिर हमारे पास कौन है, आर एक्स, क्या लिया हुआ है, आर एक्स। आर एक्स क्या होगा, एल्किल हैलाइड। आर एक्स क्या है हमारे पास, एल्किल हैलाइड। कोई भी एल्किल ग्रुप हो सकता है, हो सकता है ये क्या हो, सी एच थ्री हो, हो सकता है हमने क्या बनाना है, एलानिन बनाना है तो हमें क्या लेना है, सी एच थ्री लेना है। आपको वैलिन बनाना हो तो आइसोप्रोपाइल ले लीजिए, एरोमेटिक अल्कोहल बनाना है तो यहाँ पर एरोमेटिक ग्रुप ले लीजिए कोई, ठीक है, सॉरी एरोमेटिक अमीनो एसिड बनाना है तो कोई एरोमेटिक ग्रुप ले लीजिए, वो आप पर डिपेंड करता है आपको कौन सा अमीनो एसिड बनाना है, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर ग्रुप ले लेंगे। तो हम यहाँ पर आर की जगह क्या लेंगे, हम सी एच थ्री ले लेते हैं, हम ऐसे लिख लेते हैं इसे। ये क्या है हमारे पास, सी एच थ्री एक्स है। एक्स क्या है, कोई भी हैलोजन हो सकता है, कोई सा भी क्लोरीन, ब्रोमीन, फ्लोमीन, फ्लोरीन, आयोडीन कुछ भी हो सकता है ये, है ना। तो होगा क्या, हम जानते हैं हैलोजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं तो इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ खींचते हैं, और अपनी तरफ खींचेंगे तो ये डेल्टा माइनस और ये कार्बन कैसा रहता है, डेल्टा प्लस रहता है, और प्लस होगा कार्बन पे इलेक्ट्रॉनों की कमी है तो क-, इस वाले कार्बन पर इलेक्ट्रॉनों की अधिकता है, नेगेटिव चार्ज है, न्यूक्लियोफाइल है, तो ये जाकर अटैक कर देगा इस कार्बन पर, और यहाँ से कौन निकल जाएगा, हैलोजन अपने इलेक्ट्रॉनों को लेकर निकल जाएगा। यानी कौन निकलेगा यहाँ से, एक्स माइनस निकलेगा, ठीक है। अब एक्स माइनस अगला तो अपने अ, अ, अकेला तो नहीं निकलेगा, यहाँ पर कौन है, एन ए, यहाँ पर कौन है, एक्स, क्या बना लेंगे मिलकर, एन ए एक्स, तो सोडियम हैलाइड बाहर निकल जाएगा। क्या प्राप्त होगा भाई हमें, ये प्राप्त होगा C H C double bond O E T C double bond O E T, और यहाँ पर कौन सा ग्रुप आकर जुड़ गया भाई, यहाँ पर आकर जुड़ गया सी एच थ्री। कौन सा ग्रुप आकर जुड़ गया यहाँ पर, सी एच थ्री आकर जुड़ गया। अब हम क्या करेंगे भाई, अब हम क्या करेंगे, मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ, सी एस थ्री, इसको लिख दिया मैंने एच, ठीक है। अब आगे हम क्या करेंगे, इसकी रिएक्शन कैसे कराएंगे, तो आगे जो होगा इसकी रिएक्शन हेलोजन के साथ होगी। किसके साथ होगी? हेलोजन के साथ होगी इसकी रिएक्शन। कैसे होगी भाई हेलोजन के साथ? यहाँ पर हमारे पास कोई हेलोजन होगा, मान लो बी are to ले लिया हमने, कौन सा ले लिया? बी are to. तो बी are to को मैं ऐसे लिख दूँ, B R bond B R, दोनों एक बॉन्ड से जुड़े होंगे बी are to, ठीक है। अगर ये बॉन्ड टूटेगा तो कैसे टूटेगा भाई? कोई एक ब्रोमीन अपना एक इलेक्ट्रॉन लेकर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये टूटेगा तो कैसे टूटेगा? एक तो बी आर पॉजिटिव में टूटेगा, साथ में दूसरा क्या बनेगा? बी आर माइनस बनेगा। तो एक तो बी आर पॉजिटिव बनेगा और दूसरा ब्रोमीन माइनस बनेगा, बी आर माइनस. अब ये बी आर माइनस क्या करेगा? ये वाले प्रोटॉन को ले लेगा। ये बी आर माइनस क्या करेगा, यहाँ से बी आर माइनस जो बना वहाँ पर ये आएगा और इस प्रोटॉन को ले लेगा, और जैसे ही प्रोटॉन को लेगा ये वाला बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा? कार्बन पर शिफ्ट हो जाएगा। किस पर शिफ्ट हो जाएगा ये वाला बॉन्ड? कार्बन पर, ठीक है। तो यहाँ से तो क्या बाहर निकलेगा? एच बी आर. कौन बाहर निकलेगा? एच बी आर, क्योंकि बी आर माइनस इस प्रोटॉन को ले लेगा और क्या बना लेगा? एच बी आर बना लेगा, ठीक है। जैसे ही प्रोटॉन को ले लेगा ये वाला बॉन्ड कहाँ शिफ्ट होगा? कार्बन पर। और कार्बन पर बॉन्ड शिफ्ट होगा तो कैसा चार्ज आएगा कार्बन पर? नेगेटिव चार्ज आएगा। कैसा आएगा? नेगेटिव चार्ज आएगा। और यहाँ पर हमारे पास क्या मौजूद है? बी आर प्लस मौजूद है। यहाँ नेगेटिव चार्ज आएगा और यहाँ पर बी आर प्लस मौजूद है, तो पॉजिटिव नेगेटिव बॉन्ड बना लेंगे, यानी कि एक ये वाला जो ब्रोमीन है बी आर प्लस यहाँ आकर जुड़ जाएगा। तो क्या बनेगा, मैं यहाँ लिख देती हूँ, हमें ये प्राप्त होगा सी एस थ्री, यहाँ पर B R C double bond O E T, और यहाँ पर भी क्या होगा C double bond O E T, ये प्राप्त हुआ, ठीक है। लेकिन अभी वो तो हमें मिला ही नहीं, अल्फा हेलो अम्ल तो मिला ही नहीं। अल्फा पोजीशन पर हेलोजन तो आ गया, लेकिन ये तो अल्फा हेलो एस्टर है। क्या है? अल्फा हेलो एस्टर है, अम्ल तो मिला नहीं। तो कोई बड़ी बात है क्या एस्टर से अम्ल प्राप्त करना? कितनी बार हम ये रिएक्शन कर चुके हैं, किसके अंदर? कार्बोहाइड्रेट्स के अंदर। कितनी बार तुम सेकंड ईयर में पढ़े होंगे कि एस्टर से अम्ल बनाना है, कैसे बनाना है? जल अपघटन करा दो इसका। क्या करा दो इसका? जल अपघटन करा दो। तो जल अपघटन कराएंगे, इसीलिए तो हमने क्या लिया है यहाँ पर? क्षार लिया है एन ए ओ एच, ठीक है। क्षार की उपस्थिति में इसका क्या कराएंगे? जल अपघटन कराएंगे भाई, करा दें, क्या बनेगा? तो हम जानते हैं क्षार की उपस्थिति में इसका क्या हो जाएगा? जल अपघटन हो जाएगा। तो जल अपघटन होगा, जैसे ही क्षार की उपस्थिति में इसका जल के साथ रिएक्शन कराएंगे जल अपघटन हो जाएगा। एस्टर से क्या बन जाएगा? यहाँ पर एस्टर से बन जाएगा एसिड। और इसका मैकेनिज्म मैं नहीं बता रही हूँ क्योंकि ये थाउजेंड्स ऑफ टाइम मैं करा चुकी हूँ। और अगर अब भी आप थोड़ी सी शर्म बाकी है अगर तुम लोगों में, तो थोड़ी सी मेहनत खुद करो, पीछे पलट के देखो कि कैसे होता है एस्टर से एसिड का फॉर्मेशन, ठीक है। पकी पकाई हर जगह खिचड़ी खाने से तुमको खिचड़ी बनाना थोड़ी आएगी, कैसे बनी, सॉरी, क्या बन जाएगा?
एसिड बन गया, ठीक है, एसिड बन गया। एसिड का काम क्या होता है, H plus को निकालना। ये क्या बनेगा, पहले एसिड बनेगा, ठीक है, इस तरह से कार्बोक्सिलिक एसिड। लेकिन एसिड का काम क्या है, H plus को निकालना। क्या है, H plus को निकालना। तो यहाँ से H plus को निकाल देगा और यहाँ पर ये किसकी फॉर्म में रहेगा, नेगेटिव की फॉर्म में रहेगा, नेगेटिव की फॉर्म में रहेगा। और इसको कौन स्टेबलाइज करेगा, Na plus. कौन स्टेबलाइज करेगा, Na plus, ठीक है, इस तरह से बनेगा ये, ठीक, कार्बोक्सिलेट आयन बनेगा। फिर इसकी रिएक्शन मैं किसके साथ करा दूंगी, एसिड के साथ करा दूंगी, एसिड के साथ करा दूंगी। एसिड H plus देगा तो ये फिर से वापस किस में चेंज हो जाएगा, एसिडिक मीडियम कर दिया मैंने एसिड मिलाकर, और जैसे ही एसिडिक मीडियम कर दिया तो फिर ये अपना प्रोटॉन त्याग नहीं पाएगा, ये दोबारा क्या कर लेगा, प्रोटॉन ग्रहण कर लेगा और ये बन जाएगा। यही तो है हमारा, ये बना। अब तो यहाँ पर हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए अल्फा हेलो अम्ल। क्या चाहिए हमको, हमें तो अल्फा हेलो अम्ल चाहिए, लेकिन ये तो क्या है, यहाँ तो दो दो कार्बोक्सिलिक अम्ल की ग्रुप हैं, तो दो दो कार्बोक्सिलिक अम्ल की ग्रुप हैं, तो क्या कराना पड़ेगा हमको, डी कार्बोक्सिलीकरण कराना पड़ेगा। क्या कराना पड़ेगा, डी कार्बोक्सिलीकरण कराना पड़ेगा, यानी कि एक कार्बोक्सिलिक समूह को यहाँ से हटाना पड़ेगा। और हटाने के लिए हम क्या करते हैं, इसको गर्म करते हैं, हीट करते हैं। हमें जब भी डी कार्बोक्सिलीकरण कराना हो तो क्या कर दो, हीट कर दो। और जब हीट करते हैं तो यहाँ से कौन बाहर निकल जाती है, सी ओ टू गैस जो है वो बाहर निकल जाती है। कैसे निकलेगी भाई, ऐसे निकलेगी। ये बॉन्ड है ओ एच के, तो ये वाला बॉन्ड शिफ्ट होगा इधर, ठीक है। जैसे ये बॉन्ड शिफ्ट होगा तो ये वाला बॉन्ड पहले ऊपर आएगा, वापस नीचे जाएगा, और फिर ये वाला बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, कार्बन पर। ये वाला बॉन्ड कार्बन पर जाएगा तो कार्बन पर कैसा चार्ज आएगा, नेगेटिव। ये वाला बॉन्ड कार्बन पर जाएगा तो कार्बन पर नेगेटिव चार्ज आएगा, यहाँ से H plus मिलेगा, तो ये दोनों आपस में रिएक्ट कर लेंगे और क्या बना लेंगे, ये बना लेंगे, सॉरी यहाँ पर सी एस थ्री जुड़ा हुआ है, ये ठीक कर लेना, सी एस थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा, एक तो सी एस थ्री जुड़ा हुआ है, एक इस पर जुड़ा हुआ है सी ओ ओ एच ग्रुप, एक तरफ जुड़ा हुआ है इससे बी आर और एक तरफ इससे आकर जुड़ गया एच। क्या बन गया ये, अल्फा हेलो अम्ल बन गया। ये क्या बना है हमारे पास, यही तो है हमारा अल्फा अल्फा हेलो एसिड। क्या बन गया है, अल्फा हेलो एसिड। और अल्फा हेलो एसिड बन गया तो बस अब तो रिएक्शन लगभग हो ही गई। पहले इतना नोट कीजिए, फिर मिटाते हैं, आगे चलते हैं, आगे क्या होगा नोट कीजिए जल्दी से इतना। ठीक है, आगे चलते हैं, क्या होगा।
क्या बना हुआ है हमारा, आगे रिएक्शन यहाँ से होगा ना, अल्फा हेलो अम्ल बना हुआ है, तो मैं इसको यहाँ बना लेती हूँ, अल्फा हेलो अम्ल को ऊपर बना लेती हूँ। ये ऐसे है सी एच थ्री एच, यहाँ लगा दूँ बी आर, एक तरफ है इससे एच जुड़ा हुआ और एक तरफ इससे कौन जुड़ा हुआ है, कार्बोक्सिलिक अम्ल। क्या है ये, अल्फा हेलो एसिड है। क्या है ये, अल्फा हेलो एसिड है भाई, हमारे पास अल्फा हेलो एसिड बना हुआ है, ठीक है। अब मैं इसकी रिएक्शन किसके साथ कराऊंगी, एन एच थ्री के साथ कराऊंगी। किसके साथ कराऊंगी, एन एच थ्री के साथ कराऊंगी। दो मोल्स ले लूँगी एन एच थ्री के, कितने, दो मोल्स ले लूँगी। तो क्या होगा, एक तो एन एच थ्री यहाँ पर अटैक करेगा इस कार्बन पर, और यहाँ से कौन निकलेगा, ब्रोमीन बाहर निकलेगा, बी आर माइनस. तो एक तो एन एच थ्री क्या करेगा, एक जो एन एच थ्री है, यहाँ पर लिख देती हूँ, एक जो एन एच थ्री है वो यहाँ पर अटैक करेगा, तो यहाँ से ब्रोमीन बाहर निकलेगा, बी आर माइनस बाहर निकलेगा। तो क्या होगा, जैसे ही एन एच थ्री यहाँ अटैक करेगा, पहले समझिएगा, जैसे ही एन एच थ्री यहाँ आकर अटैक करेगा तो एन एच थ्री यहाँ पर जैसे ही जुड़ेगा, बी आर तो बाहर निकल गया, लेकिन एन एच थ्री जुड़ते ही यहाँ पर नाइट्रोजन के चार बॉन्ड हो जाएंगे, तो नाइट्रोजन पर कैसा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव। तो दूसरा एन एच थ्री भी तो मौजूद है, तो ये एन एच थ्री क्या करेगा, यहाँ से इसको ऐसे लिख दूँ एन एच टू एच, तो ये एन एच थ्री क्या करेगा, यहाँ से एच प्लस को ले लेगा और ये खुद किस में चेंज हो जाएगा, एन एच फोर प्लस में चेंज हो जाएगा। और पहले क्या निकला वहाँ पर, बी आर माइनस निकला, तो बी आर माइनस इसके साथ जुड़कर क्या बना लेगा, N H four B R बना लेगा। क्या बना लेगा, N H four B R, है ना। तो ये रिएक्शन कुछ ऐसे होगी, यहाँ पर पहले कौन था, बी आर था, एक एन एच थ्री यहाँ आकर अटैक करेगा और यहाँ से बी आर निकल जाएगा, तो ये बन जाएगा सी एच, यहाँ पर रह जाएगा एन एच टू, ठीक है, ऊपर है C H three C O O H और साथ में कौन बाहर निकल जाएगा, N H four B R. कौन बाहर निकल जाएगा, N H four B R यहाँ से बाहर निकल जाएगा। और ये जो बन गया यही है हमारे पास, कौन है, एलानीन। कौन बना है, एलानीन बना है। तो इस तरह से मेलोनिक एस्टर से एलानीन की सिंथेसिस होती है, ठीक है। नोट कीजिए जल्दी से, फिर दूसरा प्रोसेस देखते हैं, दूसरी रिएक्शन देखते हैं, मिटा दूं। दूसरी जो रिएक्शन देखेंगे वो है एर्लेनमायर एजालैक्टोन संश्लेषण। कौन सी है, एर्लेनमायर एर्लिन मेयर एज लैक्टोन संश्लेषण, संश्लेषण सिंथेसिस, ठीक है। ये वाली जो रिएक्शन है कई सारे स्टेप्स में होती है, ये भी क्या है, मल्टीपल स्टेप्स में फॉलो होती है। ये रिएक्शंस भी मल्टीपल स्टेप में फॉलो होती है। कैसे होगी वो हम देखेंगे अभी, बहुत सारे स्टेप से होकर हमको गुजरना पड़ेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर दिख रहा होगा एज लैक्टोन, सबसे पहले लो लैक्टोन बनता है, वो भी कैसा, एजा लैक्टोन बनता है, वैसे एज लैक्टोन बोलते हैं जिसे हम, ठीक है। लैक्टोन क्या होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स में हमने बहुत बनाए अभी लैक्टोन, तो ये मत सोचिएगा कि हमें पता ही नहीं लैक्टोन्स क्या होते हैं। साइक्लिक एस्टर, एक तो होता है एस्टर ओपन चेन और एक एस्टर होता है साइक्लिक फॉर्म में। तो जो साइक्लिक एस्टर होते हैं वही क्या होते हैं, लैक्टोन्स होते हैं। कार्बोहाइड्रेट में कराए हैं, रिएक्शंस भी कराए हैं, तो भूलिएगा नहीं, ठीक है। तो एज लैक्टोन बनता है सबसे पहले, और एज लैक्टोन क्या करता है, एज लैक्टोन की आगे रिएक्शन होती है, वो जाके अमीनो एसिड में कन्वर्ट होता है। तो यहाँ पर बहुत सारे मल्टीपल स्टेप्स होते हैं, तो तब जाकर ये रिएक्शन कंप्लीट होती है और अल्फा अमीनो अम्लों का फॉर्मेशन होता है। तो हम देखने वाले हैं कि क्या होने वाला है। तो यहाँ पर सबसे पहले कौन रिएक्ट करता है, यहाँ पर एक एसिड है जिसका नाम है हिप्यूरिक एसिड। क्या है, हिप्यूरिक एसिड। हिप्यूरिक एसिड की रिएक्शन होती है किसके साथ, एल्डिहाइड के साथ। वो भी कैसे एल्डिहाइड, एरोमेटिक एल्डिहाइड के साथ, यानी ऐसा एल्डिहाइड लेना है जिससे कोई एरोमेटिक ग्रुप जुड़ा हुआ हो। और अगर अब इतना तो दिमाग में होगा ना आपके, अगर हम ऐसा एल्डिहाइड ले रहे हैं जो एरोमेटिक है तो इसका मतलब कौन सा अमीनो एसिड बनेगा, वो अमीनो एसिड बनेगा जिसमें एरोमेटिक ग्रुप जुड़ा हो। अब आप सोचिए कौन सा बनेगा, तब तक हम बनाते हैं, ठीक है। देखते हैं क्या होगा। यहाँ पर, यहाँ पर लिखेंगे हम एरोमेटिक एल्डिहाइड, एरोमेटिक एल्डिहाइड की हिप्यूरिक अम्ल, हिप्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया द्वारा, हिप्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया द्वारा, अभिक्रिया द्वारा एज लैक्टोन, एज लैक्टोन का संश्लेषण होता है, एज लैक्टोन का संश्लेषण होता है, ठीक है। सबसे पहले क्या बनेगा, एज लैक्टोन बनेगा। एज लैक्टोन का संश्लेषण होता है। यह एज लैक्टोन, यह azlactone one percent N A O H के साथ अभिकृत होकर अभिकृत होकर क्या देगा, जैसे ही इसकी रिएक्शन एज लैक्टोन की NaOH के साथ होगी, अब लैक्टोन से इतना तो समझ गया, हमने बताया था लैक्टोन क्या होते हैं, साइक्लिक एस्टर होते हैं, है ना। तो जब हम इसको सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ अभिकृत करेंगे यानी गर्म करेंगे तो क्या होगा, लैक्टोन क्या है, लैक्टोन रिंग की फॉर्म में होगा। तो जब क्या होगा, यहाँ से लिखो वन परसेंट एन के साथ गर्म करने पर, ऐसे लिखो गर्म करने पर क्या होता है, अभी बताया साइक्लिक एस्टर होते हैं, रिंग फॉर्म में होंगे। तो जैसे ही हम NaOH के साथ गर्म करेंगे तो रिंग जो होगी वो क्या होगी, ओपन हो जाएगी। तो यहाँ लिखेंगे एज लैक्टोन की वलय वलय खुल जाती है, ठीक है, वलय खुल जाएगी, कुछ बनेगा। अब वो बनेगा क्या बनेगा वो हम देखेंगे बाद में। तो जो बनेगा उसकी रिएक्शन हम उसका अपचयन कराएंगे हम सोडियम अमलगम से, ठीक है, रिंग खुल जाती है तो जो उत्पाद प्राप्त होता है उसका सोडियम अमलगम के साथ अपचयन कराने पर के साथ अपचयन कराने पर तथा अम्लीय जल अपघटन कराने पर अल्फा अमीनो अम्ल प्राप्त होते हैं। यानी कि ये रिएक्शन बहुत सारे स्टेप्स में होने वाली है। तो इन शॉर्ट अगर आपको रिएक्शन लिखनी है, या तो हम डायरेक्ट मैकेनिज्म करें, या फिर अगर आप पहले रिएक्शन लिखना चाहते हैं तो रिएक्शन को तुमको इस तरीके से नोट डाउन करना पड़ेगा। दिख तो रहा है ना, इस तरीके से नोट डाउन करना पड़ेगा। सबसे पहले किसकी रिएक्शन हो रही है, सबसे पहले रिएक्शन हो रही है एरोमेटिक एल्डिहाइड, और साथ में कौन है, हिप्यूरिक एसिड। अब ये क्या होते हैं, इनके फॉर्मूले हम देखेंगे जब मैकेनिज्म करेंगे, बार बार हम नहीं लिख सकते, ठीक है। हिप्यूरिक एसिड, ठीक है, इसके साथ रिएक्शन कराएंगे तो क्या बनेगा, सबसे पहले क्या बनेगा, एजालैक्टोन बनेगा, एज लैक्टोन बनेगा, ये बनेगा सबसे पहले एज लैक्टोन, ठीक है। फिर एज लैक्टोन की रिएक्शन किसके साथ कराएंगे, one percent N A O H, ठीक है। तो कुछ बनेगा बी, क्या होगा, रिंग ओपन हो जाएगी, और रिंग ओपन होगी तो कुछ ना कुछ तो बनेगा, तो उसको हमने क्या नाम दे दिया, बी बनेगा, ठीक है। फिर अगले स्टेप में क्या होगा, फिर अगले स्टेप पे क्या होगा भाई, बी क्या करेंगे, बी के जैसे बी बनेगा उसकी रिएक्शन हम क्या करेंगे, उसका हम अपचयन कराएंगे, किसके साथ, एन ए एच जी के साथ अपचयन कराएंगे, कुछ सी बनेगा, क्या बनेगा, सी बनेगा, और सी जो बना है इसका हम क्या कराएंगे आगे, जल अपघटन, क्या कराएंगे, जल अपघटन कराएंगे, वो भी कैसा, अम्लीय जल अपघटन कराएंगे और अम्लीय जल अपघटन कराएंगे तो हमको क्या मिलेगा, डी और साथ में ई, दो प्रोडक्ट मिलेंगे, डी और ई। जहाँ पर एक प्रोडक्ट जो होगा वो हमारा क्या होगा, अल्फा अमीनो अम्ल होगा। एक प्रोडक्ट क्या होगा यहाँ पर हमारा, अल्फा अमीनो अम्ल होगा। तो इस तरह से ये रिएक्शन मल्टीपल स्टेप्स में होने वाली है, ठीक है। इस तरह से ये रिएक्शन क्या होने वाली है, कई सारे स्टेप्स में कंप्लीट होने वाली है। हम देखेंगे मैकेनिज्म के थ्रू कैसे होगी ये रिएक्शन, ठीक है। यहाँ पर मैकेनिज्म इंपॉर्टेंट है, रिएक्शन बहुत सारी होंगी, लंबी लंबी रिएक्शंस आने वाली हैं, तो यहाँ पर क्या मैकेनिज्म इंपॉर्टेंट है। तो मैकेनिज्म देखें, हमने एरोमेटिक एल्डिहाइड लिया है, क्या ले सकते हैं एरोमेटिक एल्डिहाइड में, ये ले सकते हैं भैया हम, बेंजीन की रिंग से जुड़ा हुआ एल्डिहाइड ऐसे लिख दें। ये क्या है, एरोमेटिक एल्डिहाइड, या इसी का नाम, यहाँ पर इसका नाम क्या है, बेंजल्डिहाइड। क्या है, बेंजल्डिहाइड। अब हमें क्या लेना है साथ में, हिप्यूरिक अम्ल। अब ये हिप्यूरिक अम्ल क्या होता है भाई, हिप्यूरिक अम्ल क्या होता है देखते हैं भाई, हिप्यूरिक अम्ल क्या होता है। ये होता है हिप्यूरिक अम्ल, C H two C O O H, यहाँ पर आएगा एन एच, यहाँ से लिखूँ N H C double bond O C six H five, ये है हमारा हिप्यूरिक एसिड। और इतना कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, डरने की ज़रूरत नहीं है। इसको एक और नाम से भी जानते हैं। अगर इतना हटा दूं मैं यहाँ से, इतना पार्ट हटा दूं तो ये क्या होगा, ये ग्लाइसिन है। क्या है, सी एच टू से सी ओ एच भी जुड़ा हुआ है और एन एच टू भी जुड़ा हुआ है। इसको क्या बोलते हैं, ग्लाइसिन बोलते हैं। और ग्लाइसिन के साथ क्या जुड़ा हुआ है, बेंजोइल समूह जुड़ा हुआ है, है ना। तो इसका नाम क्या हो जाता है, क्या बोलेंगे हम इसको, इसको हम दूसरे नाम से भी जानते हैं, बेंजोइल ग्लाइसिन। तो इसका दूसरा नाम क्या है, बेंजोइल ग्लाइसिन, ठीक है। इतना मॉलिक्यूल क्या है, ग्लाइसिन है। इतना पार्ट में अगर यहाँ से हटा दूं तो यहाँ पर एक और एच जोड़ दूं, क्या है ये, ग्लाइसिन है, ठीक है। और ग्लाइसिन में एक एच हटाकर इसकी जगह पर क्या जोड़ दिया है, C O C six H five, benzoyl group जोड़ दिया है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, बेंजोइल ग्लाइसिन। कोई बड़ी चीज़ नहीं है ये। डिस्टर्बेंस कॉल आ गया था, ठीक है। तो क्या है ये, बेंजोइल ग्लाइसिन है, ठीक है। अब यहाँ पर रिएक्शन होगी और इसकी रिएक्शन को कैसे होगी, यहाँ पर रिएक्शन मैं ऐसे दिखा सकती हूँ, इसको मैं ऐसे लिख दूँ सी एच टू, ठीक है, और इससे जुड़ा हुआ है क्या, इस कार्बन से जुड़ा हुआ है सी ओ ओ एच। तो यहाँ पर क्या होता है, सबसे पहले पानी बाहर निकलता है, एच टू ओ बाहर निकलता है। कैसे निकलेगा एच टू ओ बाहर, अरे भाई इसका ऑक्सीजन और यहाँ के दो हाइड्रोजन मिलकर क्या बाहर निकालते हैं, पानी बाहर निकालते हैं। तो सबसे पहले स्टेप में क्या होगा, पानी बाहर निकल जाएगा, और पानी बाहर निकल जाएगा तो क्या बनेगा भाई, ये कुछ ऐसा बन जाएगा, बेंजीन की रिंग है, ठीक है, यहाँ पर सी, अब डबल बॉन्ड ओ तो था, ओ तो चला गया एच टू के साथ, डबल बॉन्ड रह गया, और अब ये डबल बॉन्ड किसके साथ जुड़ेगा, इसके एच टू चलेगा, तो इस कार्बन से आकर जुड़ जाएगा। तो ये डबल बॉन्ड ओ की जगह अब क्या हो गया, डबल बॉन्ड सी हो गया, और इस सी से क्या जुड़ा हुआ है, इस सी से जुड़ा हुआ है सी ओ ओ एच, इसके जुड़ा हुआ है एन एच, इससे जुड़ा हुआ है C double bond O C six H five, और साथ में इसके साथ एक हाइड्रोजन भी जुड़ा हुआ है। ये बन गया, क्या बन गया, ये बना है हमारे पास भाई अभी, ठीक है। अब क्या होगा, क्या ये एजालैक्टोन है, क्या ये एजालैक्टोन है क्या? नहीं भाई, ये अभी एजालैक्टोन नहीं है, अभी तो एजालैक्टोन बनना बाकी है। अब क्या होगा, अब आगे ही देखो, यहाँ पर एसिडिक प्रोटॉन है, इसको लेने के लिए अच्छा अच्छा मैं एक चीज़ भूल गई यहाँ पर, एक चीज़ और लिख लेना। जब ये रिएक्शन होती है एरोमेटिक एल्डिहाइड की हिप्यूरिक अम्ल के साथ, तो यहाँ पर कुछ रिएजेंट भी होते हैं, वो रिएजेंट लिखना भूल गए। क्या क्या होते हैं, एक होता है एसिटिक एनहाइड्राइड, एक रिएजेंट तो होता है क्या, एसिटिक एनहाइड्राइड, कई बार लिखा चुके हैं। ए सी टू ओ क्या होता है, एसिटिक एनहाइड्राइड जानते हो ना, ये होता है C S three C double bond O O C double bond O C S three, ठीक है, ये होता है एसिटिक एनहाइड्राइड, इसको हम क्या लिखते हैं, ए सी टू ओ भी लिखते हैं। और साथ में दूसरा रिएजेंट होता है सी एस थ्री, यहाँ से लिखूँ C two H five O N A, क्या होता है, C two H five O N A, और C two H five O N A क्या है, सी टू एच फाइव नहीं, C S three C O O N A होता है, मिस्टेक हो गई थोड़ी सी। तो यहाँ पर एन ए पॉजिटिव होता है, सी ओ माइनस होता है, ठीक है। तो हमने यहाँ तो यूज़ किया नहीं, तो ये जो रिएक्शन होती है इसका क्या यूज़ है, यहाँ पर A C two O acetic anhydride, अब तक हमने जितनी भी रिएक्शंस की थी एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ, वहाँ पर सभी में एसिटिक एनहाइड्राइड क्या कर रहा था, पार्टिसिपेट कर रहा था, है ना। तो यहाँ भी पार्टिसिपेट करेगा, किसकी तरह पार्टिसिपेट करेगा, यहाँ पर ये एक निर्जली कारक के रूप में पार्टिसिपेट करेगा। किसका काम कर रहा है, निर्जली कारक। निर्जली कारक का काम क्या होता है, पानी को बाहर निकालना। तो पहले स्टेप में क्या हो रहा है, पानी तो बाहर निकल रहा है, तो पानी बाहर निकलेगा किसी निर्जली कारक की उपस्थिति में। कौन है निर्जली कारक, ए सी टू ओ। तो ए सी टू ओ की उपस्थिति में पानी बाहर निकल गया, ठीक है। अब हमारे पास क्या बचा हुआ है, C S three C O O N A बचा हुआ है। क्या बचा हुआ है, C S three C O O N A बचा हुआ है। तो भाई क्या होगा, यहाँ लिख देते हैं C S three C O O N A है हमारे पास, ठीक है। हम जानते हैं एन ए तो पॉजिटिव होगा, सी ओ ओ क्या होगा, माइनस होगा। और ये क्या करेगा, अब ये क्षार का काम करेगा। किसका काम करेगा, क्षार का। क्षार का काम क्या है, एसिडिक प्रोटॉन को ग्रहण करना। एसिडिक प्रोटॉन को ग्रहण करना। कहाँ है एसिडिक प्रोटॉन भाई, यहाँ पर ये वाला एसिडिक प्रोटॉन लेगा ये, यहाँ पर नाइट्रोजन से ये जो हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है इसको ले लेगा। जैसे ही इसको लेगा ये यहाँ पर अटैक करेगा, ये प्रोटॉन को लेगा यहाँ से, जैसे ही ये प्रोटॉन को लेगा, क्या होगा यहाँ पर, ये वाला बॉन्ड कहाँ आएगा, यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में। और जैसे ही कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में बॉन्ड शिफ्ट होगा, ये वाला बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। कहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा, ऊपर शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। जैसे ही ऊपर शिफ्ट होगा क्या बनेगा भाई, यहाँ पर नीचे लिख देती हूँ, क्या बनेगा, ये कुछ ऐसा बनेगा, C double bond H C, यहाँ पर है C double bond O O H, इसको मैं ऐसे लिख दूँ, यहाँ पर है एन, सॉरी ये तो चला गया, प्रोटॉन तो यहाँ से क्या हो गया, चला गया, और यहाँ से ये गया सी डबल बॉन्ड आ गया यहाँ पर, ओ जो था वो क्या चेंज हो गया, ओ माइनस में बन गया, यहाँ पर जो ओ था वो क्या बन गया, ओ माइनस, और इससे जुड़ा हुआ है सी सिक्स एच फाइव की वलय, इससे क्या जुड़ी हुई है, सी सिक्स एच फाइव। ये ओ माइनस क्या करेगा, प्रोटॉन ग्रहण करेगा। ओ माइनस क्या करेगा, उस क्षार ने क्या किया था, यहाँ से प्रोटॉन लिया था ना नाइट्रोजन से, अब ये क्या करेगा, वापस क्षार से प्रोटॉन ग्रहण कर लेगा, ठीक है, प्रोटॉन वापस ले लेगा, तो यहाँ पर ये किस में चेंज हो जाएगा, ओ एच में चेंज हो जाएगा। किस में चेंज हो जाएगा, ओ एच में चेंज हो जाएगा। फिर आगे क्या होगा भाई, फिर आगे क्या होगा, फिर यहाँ पर फिर से पानी बाहर निकलेगा, फिर से पानी बाहर निकलेगा। अब कैसे निकलेगा, या एक तो हाइड्रोजन ये, एक तो ओ एच ग्रुप ये और एक ये वाला हाइड्रोजन मिलकर क्या बनाएंगे, पानी बनाएंगे, और पानी के रूप में बाहर निकल जाएंगे। जैसे ही पानी बना लेंगे तो ये ऑक्सीजन फ्री हो गया, ये ऑक्सीजन किसके साथ जुड़ जाएगा, कार्बन के साथ जुड़ जाएगा, तो कुछ वलयकार संरचना बन जाएगी, कुछ ऐसा बन जाएगा ये सी डबल बॉन्ड सी, यहाँ पर एक एच जुड़ा हुआ है इससे, ठीक है, यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ था, ठीक है, और यहाँ पर दिख तो रहा है ना, यहाँ पर है एन डबल बॉन्ड किससे जुड़ा हुआ है, सी से जुड़ा हुआ है, ठीक है, और इस सी से कौन जुड़ा हुआ है, सी सिक्स एच फाइव जुड़ा हुआ है, सी सिक्स एच फाइव, और इन दोनों के बीच में ऑक्सीजन के थ्रू एक बॉन्ड बन गया। क्या बन गया, ऑक्सीजन के थ्रू एक बॉन्ड बन गया एच टू ओ के बाहर निकलने से, और इसी का नाम है एजलैक्टोन। क्या नाम है, एजलैक्टोन। क्यों है ये एजलैक्टोन? लैक्टोन क्या होते हैं भाई, साइक्लिक एस्टर। ये जो सी ओ ओ ग्रुप है यही तो एस्टर ग्रुप होता है। कौन सा ग्रुप होता है ये, एस्टर ग्रुप। और ये किसकी अवस्था में, किसकी फॉर्म में है, वलय की फॉर्म में है, तो इसी को क्या बोलते हैं, लैक्टोन बोलते हैं। जो वलय वाले एस्टर होते हैं, यानी कि जो एस्टर चक्रीय संरचना में होते हैं उनको क्या बोलते हैं, लैक्टोन बोलते हैं। और एज किस लिए आ रहा है, क्योंकि इस रिंग के अंदर एक नाइट्रोजन भी उपस्थित है, और नाइट्रोजन को क्या बोलते हैं, एजा बोलते हैं। तो ये एजा प्लस लैक्टोन यानी एज लैक्टोन बन जाता है। क्या बन जाता है, एज लैक्टोन बन जाता है। तो हमारा ए तो बन गया भाई, बड़ी देर से बना, थोड़ी मुश्किलों के बाद बना, रिएक्शन काफ़ी लंबा हो गया, लेकिन ए बन गया। क्या बन गया, ये बन गया भाई, एज लैक्टोन बन गया। अब हम इसकी रिएक्शन किसके साथ कराएंगे, इसकी रिएक्शन कराएंगे one percent N A O H के साथ। One percent N A ओ एच के साथ। NaOH क्षार है, यहाँ पर हमारे पास है एस्टर ग्रुप, हम जानते हैं क्या होने वाला है, एस्टर का अपघटन होने वाला है, है ना। तो क्या होगा यहाँ पर ओ एच माइनस होता है, यहाँ पर क्या होता है ओ एच माइनस जाएगा, इस कार्बन पर अटैक कर देगा कार्बोनिल ग्रुप पर, ये बॉन्ड पहले ऊपर जाएगा ऑक्सीजन पर, फिर वापस नीचे आएगा और ये वाला बॉन्ड टूट जाएगा और कहाँ शिफ्ट हो जाएगा ये बॉन्ड, ऑक्सीजन पर शिफ्ट हो जाएगा। कहाँ पर शिफ्ट होगा ये बॉन्ड, ऑक्सीजन पर शिफ्ट होगा। तो ये क्या बन जाएगा, रिंग ओपन हो गई भाई, रिंग ओपन हो गई तो ये ऐसा कुछ बन जाएगा, C H double bond C C O O H. यहाँ पर तो वापस से क्या बन गया, एसिड बन गया। जैसी रिंग ओपन हुई यहाँ पर तो वापस से एसिड बन गया और ये रिंग ओपन हो गई। तो यहाँ पर क्या बनेगा, यहाँ पर बनेगा एन डबल बॉन्ड सी, यहाँ पर है ओ माइनस और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जुड़ा हुआ है इसके साथ सी सिक्स एच फाइव। क्या जुड़ा हुआ है यहाँ पर, सी सिक्स एच फाइव। अब ये ओ माइनस की फॉर्म में तो रहेगा नहीं, ठीक है। क्या करेगा ये, ओ एच बना लेगा, यहाँ पर क्या बना लेगा, ओ एच बना लेगा, ठीक है। जैसे ही ये ओ एच बनाएगा फिर यहाँ पर क्या होगी, टॉटोमेरिज्म होगी। क्या होगी, टॉटोमेरिज्म। ये क्या बन गया हमारे पास, अभी बी नहीं बना है, बनने वाला है बी। तो मैं पहले आप इतना नोट कीजिए ताकि मुझे ज़रूरत है जगह की तो मैं मिटा दूँ। इतना नोट कीजिए पहले, मुझे स्पेस की ज़रूरत पड़ेगी, मिटा देती हूँ भाई। ठीक है, अब यहाँ पर क्या होगा देखते हैं। मैं इस रिएक्शन को ऊपर की तरफ ले चलती हूँ, ऊपर ले चलते हैं, उल्टा ले चलते हैं। तो क्या होगा यहाँ पर देखिएगा, गौर से समझिएगा। ये वाला बॉन्ड यहाँ पर शिफ्ट होगा ऑक्सीजन के बीच, कार्बन और ऑक्सीजन के बीच। जैसे ये बॉन्ड शिफ्ट होगा, ये वाला बॉन्ड कहाँ शिफ्ट होगा, नाइट्रोजन पर शिफ्ट होगा। जैसे ही ये बॉन्ड नाइट्रोजन पर आएगा, नाइट्रोजन पर कैसा चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज। यहाँ से कौन निकलेगा, क्योंकि यहाँ तो H ने अपना इलेक्ट्रॉन यहाँ दे दिया तो H plus की फॉर्म में बाहर निकलेगा, तो यहाँ से H plus निकलेगा, यहाँ से N minus. तो ये क्या कर लेंगे, आपस में बॉन्ड बना लेंगे। क्या बना लेंगे, NH। तो क्या बनेगा, ये बन जाएगा C H double bond C, इससे जुड़ा हुआ है सी ओ ओ एच, ठीक है, और यहाँ पर इसके साथ जुड़ गया एन और एन के साथ जुड़ गया एच, ये C double bond O C six H five, ये क्या बन गया हमारे पास, बी बन गया। और अगर आपको याद हो तो ये प्रोडक्ट अभी हमने जब एजालैक्टोन की संश्लेषण कर रहे थे तब भी बनाया था, है ना, शायद यहाँ पर कहीं होगा। इससे पहले वाला जो था, इससे पहले वाला जो प्रोडक्ट होगा वो कुछ ऐसा ही होगा, यानी वही फिर से बन गया। रिंग ओपनिंग हुई वन परसेंट एन के साथ, क्या हुआ, जैसे ही हमने गर्म किया वन परसेंट एन के साथ रिंग ओपनिंग हो गई और क्या बन गया, बी बन गया। अब ये बी क्या करेगा, इसका हमें अपचयन कराना पड़ेगा। किसकी उपस्थिति में, सोडियम अमलगम की उपस्थिति में। सोडियम अमलगम का काम क्या है, ये एक अपचयन, ये एक रिड्यूसिंग एजेंट है, अपचयन का काम करता है। तो क्या करेगा ये, अपचयन करेगा। कैसे करेगा, ठीक है, किस चीज़ का अपचयन करेगा, अब कोई और चीज़ तो यहाँ पर है नहीं अपचयित होने के लिए, केवल डबल बॉन्ड ही तो है भाई। अपचयित होने के लिए कौन है, डबल बॉन्ड ही तो है। और अपचयन का मतलब क्या होता है, हाइड्रोजन का एडिशन, यानी कि इस डबल बॉन्ड पर क्या जुड़ेगा, हाइड्रोजन आकर जुड़ेगा और डबल बॉन्ड क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या कराएंगे, अपचयन कराएंगे हाइड्रोजन के साथ, ठीक है। तो यहाँ क्या बन जाएगा, जो डबल बॉन्ड मौजूद था कार्बन कार्बन के बीच, अब वो खत्म हो जाएगा, ठीक है। ये जो डबल बॉन्ड था अब किसमें चेंज हो जाएगा, सिंगल बॉन्ड में। इस पर एक एच पहले से ही था, एक एच और जुड़ जाएगा आकर, ठीक है। जैसे ही इस पर कोई भी एच नहीं था, एक एच आकर जुड़ गया क्योंकि हाई अपचयन हुआ है। और ये क्या बन गया, C O O H N H C double bond O C six H five, ये बन गया, ठीक है भाई। अब इसकी रिएक्शन हम आगे क्या करेंगे, किसके साथ करेंगे, ये क्या बन गया हमारा बी, बी से क्या बन गया हमारा सी बन गया, बी से क्या बनाया हमारा सी बनाया। अब तो बस फाइनल प्रोडक्ट की ओर जाना है। फाइनल प्रोडक्ट की ओर कैसे जाएंगे, सोडियम अमलगम से रिएक्शन करा दी है, तो अब हमें इसका क्या कराना पड़ेगा, जल अपघटन। क्या कराना पड़ेगा, जल अपघटन, वो भी कैसा, अम्लीय जल अपघटन, यानी कि एच थ्री ओ प्लस के साथ रिएक्शन करानी पड़ेगी। एच थ्री ओ प्लस लिख लो या H plus H two O लिख लो या H C L H two O लिख लो, कुछ भी आपकी मर्जी है, बात एक ही है, ठीक है। तो अम्लीय जल अपघटन कराना पड़ेगा। किसका जल अपघटन होगा भाई, अब यहाँ बचा कौन है जल अपघटित होने के लिए, तो इसको थोड़ा बड़ा बड़ा लिखूँ तो ये ऐसे लिखूँ N H C double bond O C six H five. कौन सा ग्रुप है, अब एस्टर तो है नहीं जिसका हम जल अपघटन करेंगे, अरे वही एस्टर नहीं है, लेकिन ये तो है ना अमाइड, और कल ही हमने रिएक्शन किए थे थैलामाइड वाले, इससे नेक्स्ट वीडियो में लेक्चर किए थे, तो वहाँ पर एमाइड ग्रुप का भी तो जल अपघटन होता है, जैसे एस्टर का जल अपघटन होता है वैसे ही किसका, अमाइड ग्रुप का भी क्या होता है, जल अपघटन होता है। किसकी उपस्थिति में हो रहा है, अम्ल की उपस्थिति में हो रहा है। तो यहाँ पर नाइट्रोजन पर क्या होते हैं, लोन पेयर होते हैं, साथ में क्या है, अम्ल है, अम्ल की उपस्थिति में, तो ये लोन पेयर कौन ले लेगा, नाइट्रोजन ले लेगा, और क्या बना लेगा, ये कुछ ऐसा बनाएगा। जल अपघटन की मैकेनिज्म दिखा रहे हैं कैसे होगी, कुछ ऐसे रिएक्शन होगी, C H two C H C O O H, और इसको मैं ऐसे लिख दूँ, यहाँ पर था एन एच, एक एच और आकर जुड़ गया, एन एच एक और एच आकर जुड़ गया, साथ में ये जुड़ा हुआ है सी डबल बॉन्ड ओ से सी सिक्स एच फाइव से। जैसे ही जुड़ा नाइट्रोजन पर कैसा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव। साथ में हमारे पास क्या है, एच टू ओ है, क्या है, एच टू ओ है। एच टू ओ जाएगा इस कार्बन पर अटैक कर देगा, ये बॉन्ड पहले ऊपर आएगा फिर वापस नीचे जाएगा और ये वाला बॉन्ड या नाइट्रोजन पर शिफ्ट हो जाएगा, क्योंकि नाइट्रोजन पर क्या आ रहा है, पॉजिटिव चार्ज आ रहा है। और जैसे ये बॉन्ड नाइट्रोजन पर शिफ्ट होगा तो क्या बन जाएगा, यहाँ से, यहाँ से बन जाएगा हमारा प्रोडक्ट। क्या बनेगा, एक तो ये बनेगा, एक तो ये बनेगा C H two C H C O O H, और इससे कौन आकर जुड़ गया, एन एच टू। यही तो है अमीनो अम्ल। ये एन एच टू, ये नाइट्रोजन और कार्बन के बीच बॉन्ड था, ये टूट गया, नाइट्रोजन पर शिफ्ट हो गया। जैसे ही नाइट्रोजन पर शिफ्ट होगा नाइट्रोजन का पॉजिटिव चार्ज खत्म हो जाएगा। तो एक तो ये बन गया और ये जो है आप अलग हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। या फिर ऐसे लिखो इसे, जल में क्या होता है, एक तो होता है H plus और ओ एच माइनस, यही तो होता है। तो यहाँ पर कौन अटैक किया है, ओ एच माइनस का अटैक कराओ, ठीक है, किसका, ओ एच माइनस का अटैक कराओ। ये बॉन्ड ऊपर गया, नीचे गया और ये टूट जाएगा। तो यहाँ पर क्या बनेगा, एक तो ये बन गया हमारा प्रोडक्ट, ये क्या है, सी बन गया ना, तो ये डी और साथ में क्या बनेगा, C six H five, C double bond O, और इससे कौन जुड़ा हुआ है, ओ एच, तो ये बनेगा ई प्रोडक्ट। तो दो प्रोडक्ट बन गए डी और ई, और ये क्या है, अमीनो अम्ल है। कौन सा अमीनो अम्ल है, पहचान सकते हो, यही तो है फिनाइल एलानिन, फिनाइल एलानिन। तो जो अमीनो अम्ल इस बार बना है वो कौन सा है, फिनाइल एलानिन। तो इस तरह से अर्लेनमायर एजालैक्टोन संश्लेषण द्वारा किसका निर्माण कर रहे हैं हम, फिनाइल एलानिन, यानी एरोमेटिक अमीनो अम्ल का फॉर्मेशन होता है। नोट कीजिए जल्दी से, फिर नेक्स्ट विधि देखते हैं। नेक्स्ट विधि जो है वो एक छोटी सी विधि है, इतनी बड़ी बड़ी मैकेनिज्म कर ली, इतनी बड़ी बड़ी विधि कर ली, तो अब एक छोटी सी विधि भी कर लेते हैं। नोट कीजिए भाई, ठीक है। अगली जो विधि है वो एक छोटी सी विधि है जिसका नाम है कूप संश्लेषण। कूप संश्लेषण, कूप्स सिंथेसिस। बहुत छोटी सी विधि है, कुछ लंबा चौड़ा कुछ करना नहीं और इजी भी है।
तो यहाँ पर क्या लेते हैं, हमारा रिएजेंट कौन है, सॉरी हमारा यहाँ पर अभी क्रियाकारक कौन है, अल्फा कीटोनिक अम्ल। क्या लेते हैं हम यहाँ पर, अब अल्फा कीटोनिक अम्ल है, याद रखिएगा नाम, अल्फा कीटोनिक अम्ल का अमोनिया के साथ या अमोनिया की उपस्थिति में या अमोनिया के साथ अपचयन करने पर अल्फा अमीनो अम्ल प्राप्त होते हैं। क्या करेंगे हम, अल्फा कीटोनिक अम्ल लेंगे, उसका एन एच थ्री के साथ अपचयन कराएंगे, ठीक है, या फिर एन एच थ्री की उपस्थिति में अपचयन कराएंगे और क्या बनेगा हमारे पास, कीटोनिक अम्ल बनेगा, ठीक है, सॉरी एल्फ, अल्फा अमीनो अम्ल बनेगा। क्या बनेगा, अल्फा अमीनो अम्ल। क्या होता है भाई कीटोनिक अम्ल, ये होता है कीटोनिक अम्ल, मतलब कीटो ग्रुप भी होगा साथ में एसिडिक ग्रुप भी होगा। तो ये है अल्फा कीटोनिक एसिड, यानी एसिड है और एसिड के अल्फा कार्बन पर कौन सा ग्रुप है, कीटोनिक ग्रुप है। तो अल्फा पोजीशन पर कौन सा है, कीटोनिक ग्रुप है, इसीलिए इसका नाम क्या है, अल्फा कीटोनिक एसिड। तो इसकी रिएक्शन हम किसके साथ कराएंगे, एन एच थ्री के साथ, साथ में अपचयन भी कराना है, तो क्या कराना पड़ेगा, एच टू पी डी, या फिर हम पी डी की जगह पर हम यहाँ पर क्या ले सकते हैं, प्लेटिनम भी ले सकते हैं। तो पी डी या पी टी की उपस्थिति में अपचयन कराना पड़ेगा, यानी ये क्या होगा, अपचयन होगा, और अपचयन होगा तो फाइनल जाकर बनेगा R C H C O H N H two, alpha amino अम्ल। अब आर ग्रुप जो भी उसके अकॉर्डिंग क्या बन जाएगा, अम्ल बन जाएगा। ये रिएक्शन कैसे होती है वो देखते हैं, छोटी सी रिएक्शन है, सिंपल सा मैकेनिज्म है, देखते हैं मैकेनिज्म देखते हैं। ये तो आप लोग भी कर सकते हो, क्योंकि अब तो इतने सारे मैकेनिज्म करने के बाद आप लोगों को अंदाज़ा हो गया होगा ना क्या होता है। ये है भाई हमारे पास एन एच थ्री, मैं ऐसे लिख सकती हूँ एन एच थ्री को एच टू एन एच, क्या होगा अंदाज़ा लगा सकते हो, यहाँ एच टू यहाँ ऑक्सीजन, क्या बाहर निकलेगा भाई यहाँ से, कौन बाहर निकलेगा, पानी बाहर निकल जाएगा। पानी भैया बाहर निकल गए और डबल बॉन्ड सी से जो ऑक्सीजन जुड़ा होता है अब कौन जुड़ जाएगा, एन जुड़ जाएगा। तो ये क्या बन जाएगा, R bond C double bond N H, और यहाँ पर रहेगा सी ओ ओ एच रहेगा। ये क्या कहलाता है, इमीन। ये जो बना है इसको क्या बोलते हैं, इमीन बोलते हैं। कार्बन के साथ जब डबल बॉन्ड से नाइट्रोजन जुड़ा हो इसको क्या बोलते हैं, इमीन बोलते हैं। जब कार्बन के साथ नाइट्रोजन जुड़ा हो डबल बॉन्ड से, ठीक है, यानी सी डबल बॉन्ड एन हो तो इसको क्या बोलते हैं, इमीन बोलते हैं।
इमीन बना भाई। अब इमीन का क्या कराना पड़ेगा? अपचयन कराना पड़ेगा। किसकी उपस्थिति में? पीडी या पीटी की उपस्थिति में। इसको बोलते हैं उत्प्रेरकी हाइड्रोजनीकरण। उत्प्रेरकी या धातु उत्प्रेरित हाइड्रोजनीकरण भी बोलते हैं। किसी धातु की उपस्थिति में हाइड्रोजनीकरण कराना। किसका हाइड्रोजनीकरण होगा? किसका अपचयन होगा? डबल बॉन्ड का भाई। डबल बॉन्ड का अपचयन होगा तो क्या होगा? एक हाइड्रोजन यहाँ जुड़ेगा, एक हाइड्रोजन इस पर आकर जुड़ जाएगा और डबल बॉन्ड क्या हो जाएगा? खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो हाइड्रोजनीकरण में यही तो होता है। तो ये हो जाएगा आर सी, एक हाइड्रोजन इस पर जुड़ा, एक एन एच पर तो पहले से ही था, दूसरा और आकर जुड़ गया, और नीचे क्या है? सी ओ ओ एच, और यही तो है हमारा अल्फा अमीनो एसिड। तो सिंपल सा रिएक्शन, सिंपल सा मैकेनिज्म, इस तरह से अल्फा अमीनो अम्ल बनते हैं। अब जो भी आप आर ग्रुप लेंगे उसी के अकॉर्डिंग अमीनो एसिड बन जाएगा। सी एस थ्री लेंगे तो एलानिन बन जाएगा, आइसोप्रोपाइल लेंगे तो वैलिन बन जाएगा। ये आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं आर ग्रुप। तो नोट कीजिए जल्दी से मैकेनिज्म, फिर एक मैकेनिज्म और देखते हैं। ठीक है, वो भी रिएक्शन जल्दी हो जाएगा क्योंकि उसकी मैकेनिज्म आप जानते हैं, डीप में जाना नहीं है हमको, क्योंकि उसकी मैकेनिज्म जो होगी वो आप कई बार पढ़े हुए हैं। नोट कर लिया। जो अगली विधि है बनाने की वो है कार्बोक्सिलिक अम्लों से। कार्बोक्सिलिक अम्लों से अब अल्फा अमीनो एसिड बनाएंगे हम किससे? कार्बोक्सिलिक अम्लों से। ठीक है, कार्बोक्सिलिक अम्ल से अल्फा अमीनो एसिड कैसे बनेंगे? ठीक है, इसके लिए आपको सेकेंड ईयर में जाना पड़ेगा थोड़ा सा। सेकेंड ईयर में या ट्वेल्थ में भी आपने बहुत सारी रिएक्शंस की होंगी, और अगर ये रिएक्शन तो आपको याद भी होगी क्योंकि इसका नाम ही ऐसा है अजीब सा। ठीक है, आपने जब सेकेंड ईयर में कार्बोक्सिलिक अम्ल पढ़े होंगे, ठीक है, तो कार्बोक्सिलिक अम्ल से हमें क्या बनाना है? अल्फा हेलो कार्बोक्सिलिक अम्ल बनाना है, जो हमने पहले भी बनाया था, लेकिन वो रिएक्शन अलग थी, वहाँ मैकेनिज्म अलग था। अब यहाँ पर हमारे पास कार्बोक्सिलिक अम्ल है। सबसे पहले हमें कार्बोक्सिलिक अम्ल से अल्फा कार्बो अल्फा हेलो कार्बोक्सिलिक अम्ल बनाना पड़ेगा। और कैसे बनाते हैं इसकी मैकेनिज्म आप सभी सेकेंड ईयर में पढ़ चुके हैं, ट्वेल्थ में भी पढ़ते हैं। कौन सी? जिसको बोलते हैं हम एच वी जेड अभिक्रिया, हेल वोल्हार्ड जेलांस्की संश्लेषण, हेल वोल्हार्ड जेलांस्की संश्लेषण बोलते हैं जिसे हम। तो हम लिखेंगे कि कार्बोक्सिलिक एसिड किसके साथ? हेलोजन व रेड फास्फोरस, क्या लेते हैं हम? रेड फास्फोरस, या इसकी जगह पी एक्स थ्री के साथ अभिक्रिया कर, अभिक्रिया कर क्या बनाता है? अल्फा हेलो कार्बोक्सिलिक अम्ल बनाता है, बनाता है। इसे क्या कहते हैं? इसे एच वी जेड अभिक्रिया कहते हैं। अगर सबको नाम लिखना है एच वी जेड का तो क्या होता है? एच वी जेड का मतलब है Hell Volhard Zelinsky synthesis, Hell Volhard Zelinsky synthesis, इसको बोलते हैं एच वी जेड। ये आपने सेकेंड ईयर में डेफिनेटली पढ़ी होगी, ठीक है। हेल वोल्हार्ड जेलेंस्की सिंथेसिस इसे ये कहते हैं। और क्या बनता है हमारा काम का बनता है? अल्फा हेलो कार्बोक्सिलिक अम्ल बनता है, ठीक है। फिर क्या करेंगे? अल्फा हेलो कार्बोक्सिलिक अम्ल के, अम्ल के किसके द्वारा? एमिनीकरण द्वारा, एमिनीकरण द्वारा अल्फा अमीनो अम्ल का निर्माण होता है, ठीक है। कार्बोक्सिलिक एसिड की हेलोजन और रेड फास्फोरस या पी एक्स थ्री के साथ रिएक्शन कराते हैं, उसमें क्या बनता है? अल्फा हेलो कार्बोक्सिलिक अम्ल बनता है। और ये जो रिएक्शन है इसका मैकेनिज्म मैं नहीं कराऊंगी क्योंकि आप बहुत अच्छे से जानते हैं, सेकंड ईयर में आपने बहुत पढ़ा होगा। और अगर आप लोग नहीं जानते नहीं है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं अगली जो वीडियो बनाऊंगी उसमें इसका मैकेनिज्म करा दूंगी कि कैसे अल्फा हेलो कार्बोक्सिलिक अम्ल बना। तो यहाँ पर क्या होगा, कोई कार्बोक्सिलिक अम्ल होगा, मान लो ये ले लिया हमने C S three C O O H, ये ले लिया हमने कार्बोक्सिलिक अम्ल, ठीक है, चलो ले लिया भाई। अब क्या करेंगे, या फिर ये ले लें सी एच टू और यहाँ पर जुड़ा हुआ है C S three, C S three C S two C O O H, ये कार्बोक्सिलिक अम्ल ले लिया। इसकी रिएक्शन हम किसके साथ कराएंगे, रेड पी साथ में एक्स टू, या फिर क्या ले सकते हैं हम, पी एक्स थ्री ले सकते हैं, एक्स टू के साथ कौन ले सकते हैं, पी एक्स थ्री ले सकते हैं। और एक्चुअल में ये दोनों रिएक्शन करके यही तो बनाते हैं, पी एक्स थ्री ही तो बनाते हैं, ठीक है। ये रिएक्शन होगी तो क्या हो जाएगा, यहाँ से एक हाइड्रोजन, इसको ऐसे लिख सकती हूँ, यहाँ से एक हाइड्रोजन निकल जाएगा, यहाँ से एक हाइड्रोजन निकल जाएगा और इसकी जगह पर कौन आ जाएगा, हेलोजन आ जाएगा। तो ये कुछ ऐसा होगा C S three C H, यहाँ पर क्या आ जाएगा, एक हेलोजन आ जाएगा और यहाँ जुड़ा हुआ है सी ओ ओ एच। हेलोजन कोई सा भी हो सकता है, क्लोरीन, ब्रोमीन कोई सा भी हो सकता है, ठीक है। फिर इसकी रिएक्शन हम किसके साथ कराएंगे, एन एच थ्री के साथ कराएंगे। इसका भी मैकेनिज्म हम करा चुके हैं एन एच थ्री के साथ जब कराते हैं, ठीक है। तो एन एच थ्री के साथ जब हम इसकी रिएक्शन कराएंगे तो क्या बनेगा भाई, एन एच थ्री के साथ रिएक्शन कराएंगे तो ये बनेगा C S three C H, जहाँ पर हेलोजन जुड़ा था वहाँ पर कौन आ जाएगा, एन एच टू, साथ में सी ओ ओ एच, और बाहर कौन निकल जाएगा, बाहर निकल जाएगा N H four X क्या बाहर निकल जाएगा? एन एच फोर एक्स बाहर निकल जाएगा, ठीक है। इसकी मैकेनिज्म आप लोग पढ़े हुए हैं सेकेंड ईयर में, और ये मैकेनिज्म हम पिछले रिएक्शन में कर ही चुके हैं। यहाँ से यहाँ तक कैसे जाएगा इसकी मैकेनिज्म पिछले रिएक्शन में कर ही चुके हैं। तो I hope इसकी मैकेनिज्म कराने की मुझे ज़रूरत नहीं है, आप लोग खुद कर लेंगे, और नहीं कर पाएंगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, तो जो नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी उसमें पहले मैं इसका मैकेनिज्म करा दूंगी, क्योंकि बहुत सारी रिएक्शंस हैं, कब तक सबके मैकेनिज्म कराए जाएंगे। अभी तो चार अभी हुई हैं, दो पहले हो चुकी हैं, अभी तो कुछ और रिएक्शंस भी बाकी हैं जो कि बहुत बड़ी-बड़ी रिएक्शंस हैं, तो उनको भी कराना है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, अभी के लिए thank you.